जिला मंडी से नश्वी का कारोबार खत्म हो सके इसको लेकर नश्वा कारोबारियों पर पुलिस की पैनी नजर है आए दिन नश्वा तसकर पुलिस के हथे भी चट रहे हैं ताजा मामले में मंडी जला के पुलिस थाना पद्धर की टीम ने एक चट्टे तसकर को गिरफ में लिया है मामले की पुष्ट्वी करते हुए जियसपी पद्धर संजीब सूद ने बताया एसाई पवन कुमार के दिर्ट्व में पुलिस टीम ने गवाली के पास नाकल लगा रखा था गवाली कर रहने वाला कमल किशोर नामक व्यक्ति की गाड़ी से पुलिस को 6.82 ग्राम चिटब रामत हुआ है पुलिस ने कारेवाई करते हुए आरोपी को हिरासत में लिया और तीन दिन तक पुलिस रिवान पर लिया है उन्हेंने बताया कि आरोपी से गहन पूछताश की जा रही है DSP पदर ने बताये कि चिट्टे के साथ गिरफतार हुए कमल किशोर पर पहले से भी मुकद में दर्श है कमल किशोर से कांगडा के शहपोर पुलिस थाना में चिट्टे की रिकवरी हुई थी और वो जमानत पर रिहा चल रहा है अब फिर पदर में चिट्टे का कारोबार कर रहा था जिस पर पुलिस की नजर थी वैसे पकड़ने में सफलता हासिल की है और उनके निर्देश के मताविक जो था वो पुलिस थाना पद्र की टीम जो एसाई पवनकुमार के नित्रत्र मेंने नाका जो था ग्वाली के पास लिगा रखा था इसमें हमने मुकदमा नियमान सार दर्ज कर लिया है और इस व्यक्ति की गरिफ्तारी भी होगी है और अभी तीन दिन का पुलिस रिमान जो है वो हासिल किया गया है और उसके बाद जो था हूँ वहां से जमानत पे रिहा हुआ और जमानत पे रिहा होने के बाद ये हमारे इलाका पद्दर में जो था हूँ फिर से चिट्टे का कारोबार कर रहा है तो इसके उपर पुलिस की कड़ी नजर थी और हमने इसको पकटने में सफलता हासिल की है और अभी हम पता लगा रहे हैं कि इसके साथ अन्य कौन-कौन ब्यक्ति जो हैं इसके स्लिप था